नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, स्वागत है आपका vks physics academy में। आज हम solid state Physics के बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक debye model के बारे में बात करेंगे और ये टॉपिक काफ़ी बड़ा है, एग्जाम में 100% ये आएगा, तो इसको हम 2-3 पार्ट के अंदर कंप्लीट करेंगे क्योंकि एक वीडियो में इसको बताना पॉसिबल नहीं है। यहाँ पर मैं आपको नोट्स के माध्यम से बताऊंगा ताकि आप साथ-साथ में नोट्स भी बना सकें और जब डेरिवेशन हम करेंगे तो वो हम बोर्ड के ऊपर वीडियो बना के आपको उपलब्ध करवाएंगे, जिससे कि आपको डेरिवेशन अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। विशिष्ट ऊष्मा का debye model, Einstein model और debye model काफ़ी महत्वपूर्ण है टॉपिक आपके solid state के अंदर, और Einstein model मैं कम्प्लीटली अपलोड कर चुका हूँ। इसके अलावा, अ, dulong petit law भी अपलोड कर चुका हूँ। तो यहाँ पर इन दोनों का कंपैरिजन भी पूछा जाता है। इसके अलावा इनके जो पोस्टुलेट हैं वो आते हैं। तो अब की बार एग्जाम में इसके आने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। ठोसों की विशिष्ट ऊष्मा का debye model. सबसे पहले हम यहाँ पे पढ़ेंगे पोस्टुलेट, इसकी अभिधारणाएं क्या हैं। कई बार सिर्फ अभिधारणाएं भी 3 नंबर में पूछी जाती हैं सेक्शन बी के अंदर। तो सबसे पहले फर्स्ट पॉइंट आता है कि ठोस को, जो हमारा सॉलिड है, उसको समदैशिक यानी कि आइसोट्रोपिक, प्रत्यास्थ यानी इलास्टिक और समांगी होमोजीनियस और सातत्य यानी कंटिन्यूस माध्यम माना गया है। यहाँ पर डिबोई जो साइंटिस्ट है उन्होंने सॉलिड को आइसोट्रोपिक, इलास्टिक, होमोजीनियस और कंटिन्यूस मीडियम है वो माना है। इसके अलावा सेकंड पॉइंट जो आता है कि ठोस का प्रत्येक परमाणु एवरी एटम ऑफ सॉलिड युग्मित दोलक के समान कार्य करता है, एक कपल्ड ऑक्सीलेटर के समान कार्य करता है। जबकि आइंस्टीन थे, उन्होंने जो अपना एटम है उनको सिंगल ऑक्सीलेटर के रूप में माना था, एकल दोलक के रूप में माना था, जिस, जिनके कंपन परसामान्य विधाओं के रूप में व्यक्त होते हैं। तो यहाँ पर ये सेकंड पॉइंट के अंदर Einstein model से डिफरेंस भी आ जाता है कि आइंस्टीन ने तो इनको, अ, सिंगल, अ, ऑक्सीलेटर के रूप में माना है, जबकि डिबोई ने युग्मित यानी कि कपल्ड ऑक्सीलेटर के रूप में इनको माना है। इसके बाद हम पॉइंट थर्ड की बात करें तो पॉइंट थर्ड के अंदर एन परमाणुओं वाले ठोस में कुल थ्री एन परसामान्य विधाएं होती हैं। एन परमाणुओं वाले ठोस में कुल थ्री एन परसामान्य विधाएं होती हैं, जिनकी आवृत्तियां 0 से और डिबोई अंतक आवृत्ति ओमेगा डी, यहाँ पर ओमेगा डी है उसको डिबोई अंतक आवृत्ति यानी डिबोई कट ऑफ फ्रिक्वेंसी बोला जाता है, तक कुछ भी हो सकती हैं। ये जो पॉइंट है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि Einstein model के अंदर आइंस्टीन के द्वारा जो आवृत्ति है, फ्रिक्वेंसी है, उसको कांस्टेंट माना गया था। सभी ऑक्सीलेटर्स की जो सभी, अ, परमाणुओं की जो आवृत्तियां हैं वो एक समान मानी गई थी, यूनिफॉर्म मानी गई थी। जबकि डिबोई ने 0 से और अपनी एक वैल्यू दी है क्रा-, क्रांतिक आवृत्ति की, डिबोई अं-, अंतक आवृत्ति जिसे कहते हैं, वो आगे हम ज्ञात करेंगे, वहाँ तक कुछ भी हो सकती है, यानी एक रेंज आ जाएगी 0 से ओमेगा टी तक की, उसमें कुछ भी वैल्यू हो सकती है आवृत्ति की।
तो ओमेगा डी को डिबोई अभिलाक्षणिक आवृत्ति भी कहते हैं। ओमेगा डी जो है उसको डिबोई कैरेक्टरिस्टिक फ्रिक्वेंसी भी कहा जाता है। यह प्रतिबंध इस तथ्य पर आधारित है कि ठोस में संचरित तरंगों की तरंग दैर्ध्य lambda very very less than two A होती है। अब ए जो है वो आपका लैटिस कांस्टेंट है, जालक नियतांक है, और यहाँ पे जो वेव्स ठोस के अंदर संचरित होंगी उनकी जो वेवलेंथ है वो इस जालक नियतांक के डबल यानी इसका दो गुना से काफ़ी कम होती है और कुल विधाएँ हैं वो थ्री एन यहाँ पर होती हैं। पॉइंट नंबर चार ये कहता है कि परसामान्य विधाओं की आवृत्ति जो है वो जीरो से ओमेगा डी तक सतत रूप से बदलती है, कंटिन्यूस रूप से बदलती रहती है लगातार, जबकि Einstein model के अंदर इनको विभक्त रूप में लिया गया था। पांचवा पॉइंट कहता है कि ओमेगा डी का मान अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य विधाओं में एक समान रहता है, यानी तरंगें जो हैं वो अनुप्रस्थ भी हो सकती हैं और अनुदैर्ध्य भी हो सकती हैं, लॉन्गिट्यूडनल और ट्रांसवर्स दोनों हो सकती हैं। तो यहाँ पर ओमेगा डी का मान है दोनों तरंगों के लिए वो एक समान होता है। तो ये आपके पोस्टुलेट थे, पांच पॉइंट इसके अंदर बताए गए हैं। तो ये पोस्टुलेट आपको अच्छे तरीके से याद रखने हैं और Einstein model के साथ इनका क्या डिफरेंस है वो भी आपको ध्यान रखना है। कई बार कंपैरिजन पूछ लिया जाता है कि दोनों की तुलना कीजिए, या फिर आपको अलग-अलग अभिधारणाएं पोस्टुलेट जो हैं वो डिबोई और आइंस्टीन की पूछ ली जाती हैं तीन नंबर में। अब हम आगे पॉइंट अपना फाइंड करेंगे कि जो कंपन विधाओं की संख्या है, नॉर्मल मोड्स जो है उनकी नंबर्स क्या है किसी फाइनाइट लैटिस में, परिमित जालक में कंपन विधाओं की संख्या, क्योंकि हम पहले संख्या ज्ञात करेंगे, संख्या के बाद ही हम जो है उसकी मीन एनर्जी वो फाइंड कर पाएंगे और मीन एनर्जी के बाद में हम उसकी specific heat फाइंड करते हैं। तो यहाँ पर दीर्घ तरंग दैर्ध्य वाली तरंगों के लिए अनंत लंबाई का एक परमाणु रेखीय जालक सतत माध्यम, माध्यम की तरह कार्य करता है, जैसे कि तनी हुई डोरी, यानी एक स्ट्रेच स्ट्रिंग जो है वो सतत माध्यम के रूप में माना उसको जा सकता है, जिसमें तरंग वेग आवृत्ति पर निर्भर नहीं करता है। यदि सतत माध्यम की लंबाई एल हो, मान लीजिए कि सतत माध्यम की लंबाई हम कैपिटल एल मानते हैं, तो उनमें परमाणुओं के मध्य अन्योन्य क्रिया प्रत्यास्थ बलों की तरह होगी। यानी कि मान लीजिए हमारे पास कोई डोरी हो, स्ट्रिंग हो, उसको हम खींचें तो उसमें इलास्टिसिटी का जो प्रॉपर्टी वो होनी चाहिए, यानी कि हम उसको खींचे तो वापस अपने पोजीशन में आने का वो प्रॉपर्टी रखती है, तो उसमें प्रत्यास्थ बल परमाणुओं के मध्य कार्य करते हैं। और मान लीजिए एल लंबाई की जो डोरी है उसमें अगर हमारे पास एन एटम्स हैं और प्रत्येक एटम की बिटवीन की डिस्टेंस है वो लैटिस कांस्टेंट ए के बराबर है, जालक नियतांक के बराबर है, तो हमारे पास टोटल जो डिस्टेंस है वो हो जाएगी एन ए के इक्वल हो जाएगी। तो इसी प्रकार से यहाँ पर उनके कंपन एस एच एम के समान होंगे, यानी जो सिंपल हार्मोनिक मोशन है, सरल आवर्त गति है, उसके समान उनके कंपन होंगे। अतः जब कोई प्रगामी तरंग जालक में संचरित होती है, प्रगामी तरंग वे होती हैं जो एनर्जी का ट्रांसफर करते हैं, एनर्जी को, ऊर्जा को एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेके जाती हैं, तो जालक के अंतिम परमाणु से परावर्तित होकर ये अप्रगामी तरंग का निर्माण करेंगी। जिस प्रकार से मान लीजिए कि हमारे पास यहाँ से चालक के किसी पॉइंट से प्रगामी तरंग चलती है और उसके लास्ट वाले पॉइंट से ये परावर्तित होकर वापस से विपरीत कला में अप्रगामी तरंग का निर्माण करेंगी। इस प्रकार से कला विपरीत हो जाती है तो अप्रगामी तरंग का निर्माण होता है। और अप्रगामी तरंग के अंदर जो आपका स्टार्टिंग पॉइंट है और जो डोरी का एंड पॉइंट है वहाँ पे निस्पंद बनते हैं, नोड बनते हैं, और नोड्स के ऊपर जो विस्थापन है वो जीरो लिया जाता है। तो हम इस अप्रगामी तरंग का एक समीकरण मानेंगे और उसकी सहायता से इसे आगे हल करते हैं। तो यहाँ पे अप्रगामी तरंग बनती है, तो यहाँ पे बाई मिस्टेक प्रगामी तरंग लिखा गया है, यहाँ पे अप्रगामी तरंग आएगा। अप्रगामी तरंग यहाँ पे बनती है जिसका समीकरण है यू एन बराबर A sine K X X sine omega T, equation number आ गई फर्स्ट। अब ये के एक्स लिखा गया है, यानी हम सिर्फ एक्स डायरेक्शन की बात कर रहे हैं। तो अप्रगामी तरंग समीकरण सभी जालक, समीकरण जालक के सिरों पर, यानी स्टार्टिंग और एंड वाले जो पॉइंट है उन पर यू जीरो, यानी आप एन की वैल्यू जीरो रखेंगे यहाँ पर तो यू जीरो, और लास्ट में हमने बताया था कि अगर उसमें एन एटम हो तो यू एन हो जाएगा, इन पे क्या होंगी, जीरो होंगी, क्योंकि यहाँ पे नोड बनते हैं। इस शर्त का पालन करेंगे, इसकी सहायता से हम क्या करेंगे, हम इसका मान ज्ञात करते हैं के एक्स का। तो यहाँ पर साइन के एक्स एन ए, यहाँ पे जो एक्स लिखा गया है एक्स, तो यहाँ पे टोटल एक्स है वो किसके बराबर होगा, टोटल एक्स है वो उस डोरी की लंबाई एल के बराबर होगा जिसको हमने माना था, और उसमें एन एटम है, प्रत्येक एटम के बिटवीन की डिस्टेंस है वो ए है, तो टोटल कितनी हो जाएगी, एन ए हो जाता है। तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, एन ए। तो साइन के एक्स एन ए बराबर क्या हो जाएगा, जीरो हमारे पास हो जाएगा। जीरो होने से यू एन का मान हम जीरो के बराबर लेके चलते हैं। तो के एक्स एन ए बराबर साइन इनवर्स जीरो, और यहाँ से हम कंडीशन दे सकते हैं कि साइन इनवर्स जीरो जो है वो वैल्यू आपको कहाँ कहाँ मिलेगी, तो वो मिलेगी आपको एन एक्स पाई। पाई के अंदर हम यहाँ पे इसका इंटीजर है जो एन एक्स, उसकी वैल्यू रखेंगे भाई वन टू थ्री इस प्रकार से, तो आपको साइन की वैल्यू जो यहाँ पे है वो जीरो मिलती रहेगी। तो यहाँ से हमारे पास एक कंडीशन आती है कि के एक्स बराबर N X pi upon N A, और यहाँ से जो एन ए हमारा है वो टोटल लंबाई डोरी की जो लेंथ है एल लंबाई है उसके बराबर था, तो उसको हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं कि के एक्स बराबर N X pi upon L, equation number आ गई टू। तो ये के एक्स की वैल्यू हमारे पास आई N X pi upon L. इसी प्रकार से अगर हम के वाई की वैल्यू फाइंड करना चाहें वाई डायरेक्शन के अंदर, तो हमारे पास आएगी के वाई बराबर N Y pi upon L, और इसी प्रकार से जेड की वैल्यू भी आ जाएगी K Z equals N Z pi upon L. अब ये जो एन ए है बराबर एल, कैपिटल एल, वो पूरी लैटिस की लेंथ ली गई है, लंबाई ली गई है। अब हम क्या करेंगे, हम एक एक्स वाई जेड को अगर हम कंबाइंड रूप से लेके चलते हैं तो हम एक उसको घनीय जालक मानेंगे। हम मानेंगे कि घनीय का मतलब क्यूबिक हो जाएगा, एक्स वाई जेड तीनों में उसकी लेंथ है वो बराबर है। यदि एल लंबाई का एक घनीय जालक माने, अभी हमने बात की है वो सिर्फ एक्स डायरेक्शन के अंदर हमने के एक्स का मान निकाला। अब हम एक घनीय जालक लैटिस ले रहे हैं, क्यूबिक लैटिस ले रहे हैं, जिसमें एक्स वाई जेड हम तीनों एक साथ ले रहे हैं। तो यू एन बराबर A sine n pi x upon L, x आ जाएगा, फिर साइन का वाई वाला कंपोनेंट आ जाएगा n y pi upon L y, और फिर जेड वाला आ जाएगा sine n z pi upon L z sine omega t. Equation number आ गई थर्ड। अब यहाँ पे जो के स्क्वायर है वो आपका तीनों एक्स वाई जेड कंपोनेंट के अंदर है, K x square plus K y square plus K z square, और के एक्स की जो वैल्यू हमने निकाली थी उसमें pi square L square common आ जाएगा, और ये n x square plus n y square plus n z square है वो एक्स वाई जेड तीनों एक सेट के रूप में आ जाएगा। इसमें एक्स वाई जेड का मान अलग अलग हम रखेंगे तो एक सेट प्राप्त होगा जिसको हम एन स्क्वायर के इक्वल रखेंगे, यानी n x square plus n y square plus n z square n square के इक्वल होगा, तो हमारे पास होगा k square equal n square pi square upon L square. और यहाँ से हम एन स्क्वायर की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। एन स्क्वायर इक्वल आ जाएगा k square L square upon pi square, और के जो है वो यहाँ पे आपका ओमेगा अपॉन वी के इक्वल होगा, क्योंकि जो आपका वी होता है फेज वेलोसिटी जिसे कहते हैं कला वेग, वो ओमेगा अपॉन के के इक्वल होता है। आपकी एंगुलर फ्रिक्वेंसी और आपका जो प्रोपेगेशन कांस्टेंट है तरंग संचरण नियतांक उसके अनुपात के बराबर होता है। तो आप यहाँ से के की वैल्यू जो है ओमेगा अपॉन वी रख सकते हैं। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए ये वी जो है यहाँ पे वेलोसिटी है ना कि ये वॉल्यूम है। तो यहाँ पे एन स्क्वायर इक्वल आ जाएगा omega square L square upon pi square v square. मैं यहाँ पे वी को स्मॉल we से डिनोट कर रहा हूँ क्योंकि आगे जब हम वॉल्यूम की बात करेंगे तो वहाँ पे वॉल्यूम को वी से हम कैपिटल वी से डिनोट करेंगे, तो उसमें हमें कंफ्यूजन ना हो, इसलिए हम यहाँ पे वेलोसिटी को स्मॉल we से डिनोट कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमने के की वैल्यू जो है वो omega square upon v square रखा है, एल स्क्वायर रह जाएगा यहाँ पे, और आपका जो equation फाइव है ये हो जाती है। तो ये हमारी एन की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे आती है। अब हम क्या करेंगे, अब हम एक फ्रिक्वेंसी की रेंज लेंगे ओमेगा से ओमेगा प्लस से डी ओमेगा, उसमें कंपन विधाओं की संख्या जो है वो हमें फाइंड करनी है। तो इसके बाद यहाँ से हम एन की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। तो एन की वैल्यू यहाँ से आप देख सकते हैं, एन की वैल्यू जो है वो आ जाएगी omega L upon pi v, equation number six. ये एन की वैल्यू है आगे हमारे काम आएगी, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब ये equation सिक्स जो है उससे ये अपने को क्लियरिफाई होता है कि घनीय जालक में संचरित विभिन्न विधाओं की आवर्ती धनात्मक पूर्णांकों n x, n y, n z के समुच्चय पर डिपेंड करती है। यानी एन का मान जो है वो डिपेंड करता है कि n y, n x, n z के मान क्या होंगे। अगर एक्स वाई जेड में अलग अलग इंटीजर आपको मिलते हैं, अलग अलग वैल्यू मिलती हैं, तो उनकी जो कंपन विधाओं की आवृत्ति जो है वो इन धनात्मक पूर्णांकों के उस सेट पर डिपेंड करेगी कि आपने वो सेट क्या लिया है। जैसे आपने x का मान एक लिया, y का मान एक लिया, z का मान भी आपने एक लिया, तो ये एक सेट हो गया वन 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 का। इसी प्रकार से अगर आपने x का मान एक लिया, y का मान एक लिया और z का मान आपने दो ले लिया, तो ये वन वन टू का सेट हो गया। इस प्रकार से ये जो सेट है, ये जो मान है N X N Y N Z के, इन पर डिपेंड करती है। तो यहाँ पर एक समुच्चय एक संभावित विधा को व्यक्त करेगा, यानी कोई भी एक सेट है वो एक कंपन विधा को ही व्यक्त करता है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम एक रेंज लेते हैं ओमेगा और ओमेगा प्लस डी ओमेगा आवर्ती परास के मध्य संभावित कंपन विधाओं की संख्या ज्ञात करने के लिए। मान लीजिए हमारे पास ओमेगा और ओमेगा प्लस डी ओमेगा अपनी फ्रीक्वेंसी की रेंज है, यानी इसमें डिफरेंस डी ओमेगा का ही है। तो यहाँ पर हम एक निर्देश तंत्र मानते हैं। उस निर्देश तंत्र को हम क्या करेंगे, जैसे हम एक फ्रेम ऑफ रेफरेंस लेते हैं उसमें हम इस प्रकार से एक्स वाई जेड के रूप में इसको डिनोट करते हैं। यहाँ पर हम एक्स वाई जेड न लेके उन एक्स वाई जेड की जगह एन एक्स एन वाई और एन जेड को व्यक्त करेंगे, हमारे जो एन के एक्स वाई जेड वाले कंपोनेंट हैं उनको। तो यहाँ पर N X N Y N Z के रूप में हम व्यक्त करते हैं एक्स वाई जेड अक्षों को। तो समीकरण चार एक गोले का समीकरण है। समीकरण चार जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं, समीकरण चार की हम बात करें ये वाला, तो ये एक यहाँ पे एक स्पेयर के equation को डिनोट करता है। तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, एक्स वाई जेड जो अपने माने हैं अक्षेस N X N Y N Z के लिए, तो उसको हम एक गोले के रूप में बनाएंगे, यानी अतः मूल बिंदु को केंद्र मानकर L omega upon pi V जो एन की वैल्यू थी वो एक त्रिज्या की तरह हो जाएगी, और त्रिज्या का एक गोला खींचते हैं हम तो उसके आयतन के आठवें भाग में वे सभी पॉइंट होंगे जिनसे N X N Y N Z का एक समुच्चय जीरो से एन तक के मध्य होगा। यानी आप इनकी वैल्यू जो है वो जीरो से लेके जीरो मतलब सेंटर की बात हो जाएगी, वन टू थ्री इस प्रकार से एन तक रख सकते हैं। तो जीरो से एन तक के जितने भी सेट बनेंगे वो सेट जो है उस आयतन के आठवें भाग में आपको वो सभी पॉइंट मिल जाएंगे। अभी आयतन का आठवां भाग जो है वो यहाँ पे किस प्रकार से बताया गया। मान लीजिए कि आपके पास एक सर्किल होता तो आप एक सर्किल को इस प्रकार से फोर पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। यहीं पर अगर आपके पास स्पेयर है तो स्पेयर को आप पहले ऐसे मिडल से कट करेंगे तो ऊपर का जो हाफ स्पेयर बचेगा आपके पास, अर्ध गोला बचेगा, उसके आप चार पार्ट कर सकते हैं, आपको चार भाग उसमें मिल जाएंगे। तो एक पूरे स्पेयर में आप आठ भाग जो हैं वो बना सकते हैं और वे सभी कंपन विधाओं को व्यक्त करेंगे। उस सभी भाग जो हैं वो सभी समुच्चय जो हैं वो कंपन विधाओं को व्यक्त करेंगे। तो हमारे पास यहाँ पे ये डायग्राम देख सकते हैं आप बनाया गया है, इसमें ये कोशिश की गई है कि आपको ये पार्ट दिखाई दे, यहाँ से कट किया हुआ आठवां भाग जो है उसमें ये एन है, ये आपका एन जेड है, ये एन वाई है, ये एन एक्स है, N Y N Z N X ये आपने ले लिए यहाँ पे एक्स वाई जेड अक्षों की जगह, और यहाँ पे ये डी एन है यानी आवृत्ति की वो परास है, एन से एन प्लस से डी एन, जो भी आपकी आवृत्ति परास है वो यहाँ पे आ जाएगी। तो जीरो से ओमेगा तक कंपन विधाओं की संख्या जो है वो कितनी हो जाएगी, आठवें भाग में एक बटा आठ, और आयतन का आठवें भाग अपना वॉल्यूम का आठवां भाग है तो आयतन होगा इसका चार बटा तीन पाई एन की क्यूब। एन की क्यूब क्यों है, क्योंकि यहाँ पे आर की क्यूब है और आर हमारे पास यहाँ पे एन को हमने त्रिज्या माना है, तो एन की value L omega upon pi भी है ही, तो यहाँ पे एन की क्यूब हो जाएगी और ये यहाँ से क्रॉस होके आएगा पाई बाई सिक्स एन की क्यूब, यानी यहाँ पे जीरो से ओमेगा तक कंपन विधाओं की संख्या जो है वो पाई बाई सिक्स एन की क्यूब आती है। अब हम यहाँ पे अपनी आवृत्ति की एक रेंज लेते हैं, ओमेगा से ओमेगा प्लस से डी ओमेगा। तो इस रेंज में कंपन विधाओं की संख्या हम कैसे ज्ञात करेंगे, तो आपको पता है कि जब हम ओमेगा से ओमेगा प्लस डी ओमेगा लेंगे तो हमारी जो रेडियस है वो भी चेंज होगी। तो हमारे पास जो भी फॉर्मूला आया था पाई बाई सिक्स एन की क्यूब, तो हम क्या करेंगे, एन की क्यूब को एन प्लस डी एन के रूप में व्यक्त करेंगे, एन प्लस डी एन, और इसकी क्यूब हो जाएगी और इसमें से पाई बाई सिक्स एन की क्यूब को हम माइनस कर देंगे। जैसे मान लीजिए हमारी radius N plus D N यहाँ तक आती है और यहाँ तक एन की वैल्यू है, ये एन की वैल्यू है और यहाँ से यहाँ तक ये डी एन की वैल्यू है, तो इन दोनों को माइनस कर देंगे तो हमें इस डी एन परास के अंदर जो डी ओमेगा फ्रिक्वेंसी है उसके लिए आपको कंपन विधाओं की संख्या प्राप्त हो जाएगी। तो पाई बाई सिक्स कॉमन आ जाएगा, एन प्लस डी एन की क्यूब माइनस एन की क्यूब यहाँ पे आ जाएगा। अब हम फॉर्मूला लगाएंगे ए प्लस बी की होल क्यूब का, तो ए की क्यूब प्लस बी की cube plus three A square B plus three B A square. इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हम इसको ओपन करेंगे। जैसे ही हम ए की क्यूब यहाँ पे करेंगे, सॉरी एन की क्यूब करेंगे, तो ये एन की क्यूब यहाँ से कैंसिल आउट हो जाता है। तो यहाँ पर हमने फॉर्मूले को ओपन कर दिया और आप देख सकते हैं फॉर्मूले को ओपन करने के बाद हमारे पास क्या आता है, पाई बाई सिक्स, ये हमने फॉर्मूले को ओपन किया, एन की cube plus three N square D N plus three N D N square plus D N cube minus N की क्यूब। तो ये एन की क्यूब, ये एन की क्यूब आपस में क्रॉस आउट हो जाएंगे। इसके अलावा एन के सापेक्ष डी एन है वो काफ़ी अति अल्प है। मान लीजिए हमारी जो रेडियस थोड़ी सी हमने चेंज की है वो काफ़ी कम है, और जब हम किसी भी स्मॉल, अ, क्वांटिटी का स्क्वायर करते हैं, क्यूब करते हैं, तो क्वांटिटी और ज़्यादा छोटी होती जाती है और ज़्यादा लेस होती जाती है, इसलिए हम उसको नेगेटिव मान लेते हैं। तो हमारे पास जहाँ पर भी डी एन स्क्वायर बन रहा है, जैसे यहाँ बन रहा है, डी एन क्यूब बन रहा है, तो ये जो आपके स्टेप्स हैं, पद हैं, वो नगण्य हो जाएंगे, तो ये पद हम छोड़ देंगे यहाँ से। तो हमारे पास जो फॉर्मूला बचेगा pi by six three N square D N, ये यहाँ पे आता है। और यहाँ से हम इसको क्रॉस करें तो ये टू आ जाएगा, तो ये आएगा pi by two N square D N. तो इस डी ओमेगा परास के अंदर कंपन विधाओं की संख्या जो है वो आएगी pi by two N square D N. अब इन कंपन विधाओं की संख्या को दिखाने का एक सिंबल भी हमारे पास होता है जिसको हम दिखाते हैं Z omega D omega. Z omega का मतलब है कि ये ओमेगा की बात कर रहा है, ओमेगा को बता रहा है, ओमेगा पे डिपेंडेंट है। और डी ओमेगा का मतलब है कि डी ओमेगा परास के अंदर हम ये कंपन विधाओं की संख्या ज्ञात कर रहे हैं। तो हमें यहाँ पे डी ओमेगा के अंदर इसको चेंज करना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से एन स्क्वायर की वैल्यू हम रखेंगे, यानी एन की वैल्यू थी हमारे पास L omega upon pi V. तो यहाँ से एन स्क्वायर हो जाएगा pi by two, L square omega square upon pi square V square, और डी एन की वैल्यू हमें रखनी पड़ेगी ताकि हम इसको डी ओमेगा में कन्वर्ट कर सकें। तो एन की वैल्यू होती है L omega upon pi V, बाकी इसमें कांस्टेंट है तो यहाँ पे डी एन हो जाएगा इसका डिफरेंशियल और L D omega upon pi V हो जाएगा। तो यहाँ पे आपके पास आ जाएगा, आप देख सकते हैं L pi V d omega यहाँ पे लग जाएगा। तो एल स्क्वायर और एल यहाँ पे एल की क्यूब हो जाएंगे, ओमेगा स्क्वायर हो जाएगा, डी ओमेगा आ जाएगा, पाई स्क्वायर और पाई यहाँ पे पाई की क्यूब हो जाएंगे, पाई से ऊपर से कट जाएगा तो पाई स्क्वायर यहाँ पे बचेगा। और इस प्रकार से हमारे पास equation सेवन आती है। यहाँ पर एल की क्यूब जो है, एल हमारे क्या था, एल हमारी टोटल उस माध्यम की लेंथ थी, और हम जब एक घनीय की बात कर रहे हैं तो एल की क्यूब है वो पूरे वॉल्यूम को डिनोट करेगा। तो यहाँ पर वी जो है वो वॉल्यूम को डिनोट करता है और अपॉन में जो वी की क्यूब आ रहा है ये वेलोसिटी को डिनोट करता है। तो हमारे पास यहाँ पे वी की क्यूब नहीं आएगी, v omega square upon two pi square pi V की क्यूब डी ओमेगा, ये equation सेवन आ गई। ये आपकी कंपन विधाओं की संख्या आती है। अब यहाँ पे हमारे पास जो वेलोसिटी है हम इसको दो पार्ट में लिखते हैं, एक होता है अपना अनुप्रस्थ तरंग के लिए, एक होता है अपने अनुदैर्ध्य तरंग के लिए। सॉलिड के अंदर, ठोस के अंदर दोनों ही प्रकार की तरंगें उत्पन्न होती हैं, तो हम इसको ट्रांसवर्स और लॉन्गिट्यूडनल दो अलग-अलग फॉर्म में व्यक्त करेंगे। तो इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो समीकरण सात हमारे पास आई equation सेवन, उसमें जो कंपन विधाओं की संख्या है जेड ओमेगा डी ओमेगा, वो ओमेगा पे किस प्रकार से डिपेंड करती है आप इस equation से देख सकते हैं। ओमेगा स्क्वायर के ये समानुपाती है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, बाकी इसमें कांस्टेंट वैल्यू है। तो अगर ये Z omega D omega direct समानुपाती होता तो स्ट्रेट लाइन आती है, लेकिन यहाँ पे ओमेगा स्क्वायर है तो ओमेगा स्क्वायर के अकॉर्डिंग इसमें वेरिएशन यहाँ पे दिखाया गया है। तो ये ग्राफ है ओमेगा और जेड ओमेगा के अंदर दिया गया है, यानी कंपन विधाओं की संख्या का आवृत्ति के साथ किस प्रकार से ये रिलेशन आपको यहाँ पे मिलता है। इसके बाद equation सेवन को हम लॉन्गिट्यूडनल और ट्रांसवर्स वेव के अंदर डिनोट करेंगे। तो ठोसों में अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य दोनों प्रकार की तरंगें संचरित होती हैं, लेकिन इनके वेग हैं वो अलग-अलग होते हैं। अतः प्रत्येक आवृत्ति के लिए अनुप्रस्थ तरंगों में एक ध्रुवण अवस्था और अनुप्रस्थ तरंगों में दो ध्रुवण अवस्थाएं पाई जाती हैं। यहाँ पर आपको थोड़ा सा ये ध्यान रखना है कि जो एवरी फ्रीक्वेंसी है, प्रत्येक आवृत्ति है, उसके लिए जो अपनी अनुप्रस्थ अनुदैर्ध्य तरंगें हैं उनमें एक ध्रुवण अवस्था और अनुप्रस्थ तरंगों में दो ध्रुवण अवस्थाएं पाई जाती हैं। तो हम इसको इस प्रकार से यहाँ पे लिखेंगे कि ठोस में ओमेगा व ओमेगा प्लस डी ओमेगा के मध्य कंपन विधाओं की संख्या Z omega D omega V omega square upon two pi square, ये तो कांस्टेंट है, और हमारे पास जो अपनी वैल्यू थी वी की क्यूब, यहाँ पे बटे में वेलोसिटी थी उसको हमें दो पार्ट में लिखना है, टू अपॉन वी टी की क्यूब। टू का मतलब हो गया कि दो ध्रुवण अवस्थाएं हैं, ट्रांसवर्स के अंदर ध्रुवण अवस्थाएं हैं, ट्रांसवर्स के अंदर अनुप्रस्थ का मतलब है ट्रांसवर्स यहाँ पे, तो ये दो बटा वी टी की क्यूब लग जाएगा। और एक का मतलब है कि एक ध्रुवण अवस्था है अनुदैर्ध्य तरंगों में लॉन्गिट्यूडनल में, तो वी एल की क्यूब हो जाएगा। ये ब्रैकेट हमने लगा दिया और डी ओमेगा equation नंबर बन गई आठ। ये हमारे पास जेड ओमेगा डी ओमेगा का अभी जो मान फाइनल है आ गया है। इसके बाद हम इसमें डिबोई अप्रोक्सीमेशन का यूज करेंगे और उससे एक जेड ओमेगा डी ओमेगा का फाइनल मान आएगा और उसकी हेल्प से हम आगे specific heat है और माध्य ऊर्जा है और उसमें हाई टेम्परेचर पे लो टेम्परेचर पे जो specific heat का मान क्या आता है ठोस में वो ज्ञात करेंगे। तो वीडियो कैसी लगी लाइक कमेंट शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आपको लगातार महत्वपूर्ण टॉपिक्स की वीडियोस नोट्स मिलते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।